Hello friend, jk agriculture classes में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आप सभी को कृषि रसायन विज्ञान का ओल्ड क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराएंगे। चलिए ना देरी करते हुए क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। यह 2020 का क्वेश्चन पेपर है जिसका टाइम 3 घंटा और 15 मिनट था। इसका पूर्णांक 50 है। चलो इसको देखते हैं। प्रश्न नंबर 1 का का इसमें नाइट्रोजन के कुल ऑक्साइडों की संख्या है। नाइट्रोजन के कुल 5 ऑक्साइड होते हैं। इसका सही आंसर तीसरा है। प्रश्न नंबर खा पी फोर है एक, पी फोर एक यौगिक है क्योंकि पी यानी कि फास्फोरस एक तत्व है और पी फोर एक यौगिक है। प्रश्न नंबर गा, पर्यावरण को सर्वाधिक प्रदूषित करने वाली गैस है। ऑप्शन 4 सही है, कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि आप सभी जानते होंगे कि कार्बन डाइऑक्साइड फैक्ट्रियों से निकलने वाले धुएं में भी पाई जाती है जिससे प्रदूषण ज़्यादा फैलता है। आप क्वेश्चन नंबर घा, कार्बनिक यौगिकों के मूल स्रोत हैं। मूल स्रोत के मतलब जहां ये पाए जाते हैं उसे स्रोत कहते हैं। ये जंतु एवं वनस्पति पदार्थ में पाए जाते हैं। का, इसका ऑप्शन तीसरा सही है। अकार्बनिक पदार्थ, अकार्बनिक पदार्थ खनिज पदार्थों में पाए जाते हैं। प्रश्न नंबर डा, एरोमेटिक यौगिक है। बंद श्रृंखला वाले यौगिकों को एरोमेटिक यौगिक कहते हैं, यानी कि बेंजीन के सभी सदस्य। और इसका सही आंसर चौथा सही है। फिनॉल बेंजीन का एक सदस्य है जिसका सूत्र इस प्रकार है, ऊपर ओ एच। प्रश्न नंबर दूसरा, एल्यूमिनियम 27 बेस 13 परमाणु में प्रोटॉनों एवं न्यूट्रॉनों की संख्या ज्ञात कीजिए या लिखिए। इसके बारे में अभी बताते हैं। एल्यूमिनियम 27 बेस 13, इसका सूत्र जो ऊपर वाली संख्या लिखी होती है यह परमाणु भार होता है और नीचे वाली संख्या परमाणु क्रमांक कहलाती है। इस प्रकार यह याद होना जरूरी है। इसका एक समीकरण है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर प्रोटॉनों की संख्या और परमाणु क्रमांक, या यहाँ लिख सकते हैं इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी।
इसका सूत्र है परमाणु भार बराबर परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या। परमाणु क्रमांक कितना है? परमाणु क्रमांक यहाँ तेरह है और यहाँ परमाणु क्रमांक तेरह लिख लेते हैं। परमाणु भार कितना है? सत्ताईस। परमाणु भार सत्ताईस लिख लेते हैं और परमाणु क्रमांक तेरह। न्यूट्रॉनों की संख्या तो ज्ञात करनी है। न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर इस तेरह को इधर सत्ताईस के पीछे ले जाते हैं तो माइनस का हो जाता है, इधर प्लस का है, इधर जाएगा तो माइनस को हो जाएगा। इस प्रकार घटाने पर चौदह आया। न्यूट्रॉनों की संख्या चौदह है और प्रोटॉनों की संख्या तेरह है, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर प्रोटॉनों की संख्या और बराबर परमाणु क्रमांक। इस सूत्र से इलेक्ट्रॉनों की संख्या और प्रोटॉनों की संख्या बराबर होती है। प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन तेरह हैं तो प्रोटॉन भी तेरह होंगे। प्रश्न नंबर तीसरा, C H three C H O का साधारण नाम और तथा आईयूपीएसी नाम लिखिए। C H three C H O का रासायनिक नाम या साधारण नाम है एसिटल्डिहाइड। एसिटल्डिहाइड इसका एक साधारण नाम है। आईयूपीएसी नाम बनाने के लिए काउंटिंग इसकी करते हैं। काउंटिंग उधर से होगी जिधर से सी एच ओ यानी कि क्रियात्मक समूह नज़दीक हो। इसका क्रियात्मक समूह नज़दीक है, इधर से काउंटिंग होगी एक और दो। यदि आपने आईयूपीएसी के वीडियो नहीं देखे हैं तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहां से देख सकते हैं। दो कार्बन के लिए एथ और सिंगल बॉन्ड यहाँ पर है, इसलिए यहाँ लगाते हैं ए एन एथेन और सी एच ओ के लिए ए एल लगाते हैं। इस प्रकार इसका आईयूपीएसी नाम बन गया एथे एथेनल। प्रश्न नंबर चार, H two S O four का अणुभार तथा तुल्यांकी भार ज्ञात कीजिए। इसका भी देखिए, H two S O four यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल इसका रासायनिक नाम है। इसका अणुभार निकालने के लिए इसका परमाणु क्रमांक, सभी का परमाणु भार याद होना जरूरी है। वन एच यानी कि हाइड्रोजन का परमाणु भार एक होता है और यहाँ गुणे में दो प्लस यस का बत्तीस होता है प्लस ऑक्सीजन का सोलह होता है और गुणे चार। इस प्रकार इसका निकाल सकते हैं। चौंतीस प्लस चौसठ अट्ठानवे इसका परमाणु क्रमांक आया। अब तुल्यांकी भार निकालते हैं। तुल्यांकी भार बराबर पदार्थ अणु पदार्थ का अणुभार बटे संयोजकता या क्षारकता। इसे क्षारकता संयोजकता दोनों नाम से पुकारा जाता है। यह एक महत्वपूर्ण सूत्र है जिससे तुल्यांकी भार ज्ञात किया जा सकता है। तुल्यांकी भार कितना है? तुल्यांकी भार ज्ञात करना है। पदार्थ का अणुभार अट्ठानवे और इसकी क्षारकता इधर निकाल सकते हैं, यसो माइनस माइनस। इसकी क्षारकता दो आई है, इधर दो, दो इधर माइनस है, तो इस प्रकार इसकी क्षारकता दो है। इसे भाग कर देते हैं। इसका भाग करने पर उनचास आया, इसका तुल्यांकी भार उनचास होगा। तुल्यांकी भार को ई से प्रदर्शित करते हैं, इसलिए ये बराबर उनचास का तुल्यांकी भार करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर पाँच, Z N plus C U plus plus arrow Z N plus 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 C U में ऑक्सीकारक तथा अपचायक पदार्थों का नाम लिखिए। इस प्रकार इस समीकरण को तोड़कर इस प्रकार लिखते हैं, Z N arrow Z N plus plus C U arrow C U. इसको सर्वप्रथम बराबर कर लेते हैं। इधर दो इलेक्ट्रॉन है तो इधर दो इलेक्ट्रॉन लगा देते हैं, टू इलेक्ट्रॉन, तो इधर बराबर हो गया, इधर भी दो इलेक्ट्रॉन हो गए और इधर भी, इधर दो इलेक्ट्रॉन पहले से हैं और इधर दो इलेक्ट्रॉन लगा दें तो बराबर हो जाएगा, टू इलेक्ट्रॉन। तो दो इलेक्ट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन इधर भी, समीकरण बराबर हो गया। और इसे कैसे पहचाने कि कौन सा ऑक्सीकारक है और कौन सा अपचायक है, इसे पहचानने के लिए पहले देखते हैं बढ़ते क्रम में कौन सा है। ये बढ़ते क्रम में है क्योंकि पहले से ही प्लस प्लस था, यह ऑक्सीकरण है, ऑक्सीकरण।
और यह घटते क्रम में है, इधर प्लस प्लस है और इधर पहले से नहीं था। यह अपचयन, अपचयन। इस प्रकार आप कह सकते हैं कि Cu एक अपचायक पदार्थ है और Zn एक ऑक्सीकारक पदार्थ है। प्रश्न नंबर छः, दीर्घाकार आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या तथा आवृतों की संख्या कितनी है? इसको भी देख लेते हैं। यह दीर्घाकार आवर्त सारणी है, इसे इसे वर्ग, वर्ग कहते हैं। वर्ग अठारह होते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह और आवृत सात होते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात, कुल सात आवृत होते हैं। इस प्रकार इसे लिख सकते हैं। दीर्घाकार आवर्त सारणी में वर्ग अठारह और आवृत सात, इसका यह सही आंसर है। प्रश्न नंबर सात, मेंडेलीफ की आवर्त सारणी को की किन्हीं दो कमियों को उल्लेख कीजिए या अपवाद को उल्लेख कीजिए। यह मेंडेलीफ की आवर्त सारणी है, इसकी कमियों या अपवादों का उल्लेख करना है। मेंडेलीफ की आवर्त सारणी के दोष केवल दो ही लिखने हैं, इसमें पांच दिए हुए हैं। तो पहला दोष है हाइड्रोजन का दोहरा व्यवहार। हाइड्रोजन दो की प्रथम वर्ग आ की धातुएं लिथियम, सोडियम, पोटेशियम आदि और सात सप्तम वर्ग वा के तत्वों फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन के गुणों में समानता दिखाई दिखाता है को ठीक स्थान नहीं दिया जा सकता है सका। नंबर दो, असमान तत्वों को एक ही वर्ग में रखना। प्रथम समूह आ के क्षारीय धातु और बा के सिक्का धातु बा सप्तम वर्ग आ के हेलोजन और बा के मैंगनीज में असम, असमानता होते हुए भी वे एक साथ रखे गए हैं। इस प्रकार इसका भी वीडियो बना देंगे जिसमें हाइड्रोजन का दोहरा व्यवहार और क्लोरीन ब्रोमीन के बारे में सभी जानकारी मिल जाएंगी उस वीडियो में। प्रश्न नंबर आठ, कठोर जल तथा मृदु जल में दो अंतर लिखिए। यह बहुत इजी है, कठोर जल और मृदु जल में अंतर। कठोर जल जल के कठोर जल साबुन के साथ झाग नहीं देता है और मृदु जल साबुन के साथ बहुत सारी झाग देता है। इसका यह आंसर उत्तर और बहुत सरल है। और दूसरा देखिए, इससे कपड़े धोने पर साबुन कम मात्रा में खर्च होता है। इससे कपड़े धोने पर साबुन अधिक मात्रा में खर्च होता है। यह इसके प्रयोग से बॉयलर शीघ्र खराब नहीं होता। इसके प्रयोग से बॉयलर शीघ्र ही खराब हो जाता है। इसमें कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट क्लोराइड व सल्फेट लवणों का अभाव होता है। इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट क्लोराइड का सल्फेट लवण घुले हो रहते हैं। यह जल पीने के लिए अधिक उपयुक्त नहीं होता है। यह कठोर जल से अधिक पीने में उपयोगी होता है। इन पांचों अंतरों को याद करना जरूरी है क्योंकि इस बार दो नंबर में पूछा गया और अगली बार चार नंबर में पूछा जा सकता है। प्रश्न नंबर नौ, परमाणु तथा आयन में दो अंतर लिखिए। इसको भी देखिए। परमाणु और आयनवाद में अंतर, आयन में अंतर। परमाणु यह विद्युत उदासीन है क्योंकि इसमें 11 इलेक्ट्रॉन तथा 11 ही प्रोटॉन हैं। सब परमाणु विद्युत उदासीन होते हैं। इस पर धन आवेश होता है क्योंकि इसमें उसमें 10 इलेक्ट्रॉन तथा 11 प्रोटॉन होते हैं। सब आयन धन एवं ऋण विद्युत आवेशित होते हैं। अक्रिय गैसों को छोड़कर सब परमाणुओं की इलेक्ट्रॉनिक रचनाएं अस्थायी होती हैं, जैसे सोडियम की बाह्य कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होए। आयनों की इलेक्ट्रॉनिक रचनाएं स्थायी होती हैं, जैसे सोडियम प्लस की बाह्य कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसमें केवल दो ही अंतर पूछे थे। इस प्रकार अगली परीक्षाओं में तीन या चार पूछ सकते हैं। दो नंबर के हैं, दो ही अंतर पूछे थे। प्रश्न नंबर ग्यारह, परमाणु भार तुल्यांकी भार तथा संयोजकता में संबंध लिखिए। मैग्नीशियम का परमाणु भार चौबीस तथा संयोजकता दो है। एमजी या मैग्नीशियम के तुल्यांकी भार की गणना कीजिए। इसको भी देखिए। यह परमाणु भार की मुख्य परिभाषा है। किसी तत्व का परमाणु भार वह संख्या है जिससे ज्ञात होता है कि उस तत्व का एक परमाणु हाइड्रोजन के परमाणु से जितना भार इकाई मान लिया गया है, कितना गुना भारी है। यह परमाणु भार की मुख्य परिभाषा है। तुल्यांकी भार, किसी तत्व का तुल्यांकी भार वह संख्या है जो भार के विचार से हाइड्रोजन के एक भाग और ऑक्सीजन के आठ भाग और क्लोरीन के पैंतीस पॉइंट पाँच भाग से संयोग करे अथवा इन भागों को उनके यौगिकों से विस्थापित कर सके। इस प्रकार यह तुल्यांकी भार की परिभाषा है।
संयोजकता की परिभाषा, किसी तत्व की संयोजकता हाइड्रोजन के परमाणुओं की वह संख्या है जो उस तत्व के एक परमाणु से संयोग करती है। यह परिभाषा इस प्रकार लिख सकते हैं आप। परमाणु भार, तुल्यांकी भार तथा संयोजकता में संबंध, इसी प्रकार परिभाषा द्वारा लिख सकते हैं। और इसमें पूछा गया है मैग्नीशियम का परमाणु भार चौबीस है, संयोजकता दो है, मैग्नीशियम के तुल्यांकी भार की गणना कीजिए। प्रश्न नंबर बारह, N H four C L तथा K two S O C O three का जल अपघटन समझाइए। इसे अमोनियम क्लोराइड तथा इसे पोटेशियम क्लोराइड के नाम से पुकारा जाता है। यह एक लॉन्ग आंसर है, इसको नहीं बताएंगे। और नंबर तेरह को देखते हैं। कार्बन का वायु में जलना कौन सा परिवर्तन है? कार्बन का वायु में जलना एक रासायनिक परिवर्तन है। रासायनिक परिवर्तन उसे कहते हैं जो पदार्थ का रंग व गुण समान ना हो, जो कि पदार्थ से भिन्न हो। जो इसका वीडियो भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी है, वहां से देख सकते हैं। इस प्रकार सी तथा O2 की अभिक्रिया से बनने वाले दो ऑक्साइडों का रासायनिक समीकरण लिखिए। यह देखिए, तो देखिए दो ऑक्साइड इसके बन गए हैं। C प्लस O two यानी कि ऑक्सीजन की अभिक्रिया कराने पर कार्बन डाइऑक्साइड बन गया। और दूसरा समीकरण कार्बन और ऑक्सीजन की अभिक्रिया कराने पर कार्बन मोनोऑक्साइड बन गया। इस प्रकार इसकी दो ऑक्साइड तैयार हो गए। प्रश्न नंबर चौदह, हड्डी की राख में पाए जाने वाले यौगिक का नाम तथा सूत्र लिखिए। कृषि क्षेत्र में फास्फोरस के उपयोगों या महत्वपूर्ण उपयोगों का उल्लेख कीजिए। इसको भी देखिए। हड्डी रा-, हड्डी के राख का सूत्र है C A three P O four का होल ट्वाइस। हड्डी की राख में पाए जाने वाला यौगिक है पी ओ फोर, जिसे सफेद फास्फोरस कहते हैं। इसका उपयोग कृषि में, इसका उपयोग उर्वरक बनाने में, डस्टन धूल बनाने में, रासायनिक पदार्थ जे-, जो कृषि में दवाओं के रूप में प्रयोग किए जाते हैं उन्हें बनाने में। यह यौगिक पौधों को फलने फूलने में सहायता प्रदान करता है। इस प्रकार इसके उपयोग हैं जो दो से चार नंबर के बीच यूपी बोर्ड परीक्षा एवं अन्य कृषि परीक्षाओं में पूछे जाते हैं।
विस्तृत उत्तरीय प्रश्नों को देखिए। पंद्रह प्रश्न नंबर पंद्रह, क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण लिखिए। इसमें केवल रासायनिक समीकरण लिखना है और इसकी अभिक्रिया चूना के साथ करानी है Cl की, और NaOH की जलीय विलयन की अभिक्रिया तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से करानी है, और नंबर तीन पर चूने की चूने को पानी के पानी में देर तक CO2 में प्रवाहित करने पर इस अभिक्रिया की समीकरण भी लिखना है अथवा में दिया हुआ है। प्रयोगशाला में हाइड्रोजन क्लोराइड गैस के निर्माण की विधि का सचित्र वर्णन कीजिए। हाइड्रोजन क्लोराइड की अमोनिया गैस से होने वाली अभिक्रिया का समीकरण दीजिए। इस प्रकार छह नंबर के क्वेश्चन आते हैं अथवा में, जो कि ऊपर वाला या नीचे वाला कर सकते हैं। हम आपको प्रयोगशाला वाला करके दिखाते हैं। इसमें दिया हुआ है प्रयोगशाला में हाइड्रोजन क्लोराइड EHCl गैस के निर्माण की विधि का सचित्र वर्णन कीजिए। HCl यानी कि हाइड्रोजन क्लोराइड की अमोनिया गैस के साथ होने वाली अभिक्रिया का रासायनिक समीकरण लिखिए। हाइड्रोजन क्लोराइड बनाने की विधियां। विधि बनाने की प्रयोगशाला में हाइड्रोजन क्लोराइड गैस साधारण नमक और सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल को गर्म करके प्राप्त की जाती है। अभिक्रिया से पहले कम ताप पर सोडियम बाइसल्फेट NaHCSO बनता है। इस प्रकार यह रिएक्शन है दी हुई है NaCl H2SO4 यानी कि नमक और सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया से NaHCSO4 plus HCl बनता है। अधिक गर्म करने पर यह सोडियम बाई सल्फेट नमक से फिर अभिक्रिया करता है और sodium sulphate N, Na2SO4 बनाता है। एन इसको NaHCSO4 को फिर से गर्म करते हैं नमक के साथ और Na2SO4 बन, बनता है और साथ में HCl। फिर से हाइड्रोजन क्लोराइड गैस दोनों क्रियाओं में बनती है। उपयुक्त दोनों समीकरण को इस प्रकार प्रदर्शित किया जा सकता है। दो NaCl plus H2SO4 sulphuric अम्ल की रिएक्शन करने पर Na2SO4 sodium sulphate plus HCl बनता है। इस प्रकार यह रिएक्शन यानी कि एक दो रिएक्शन से मिलकर एक रिएक्शन बनी हुई है, इसे कर सकते हैं। और विधि पूछी गई है, विधि यह है, गोल पेंदी वाले फ्लास्क, यह गोल पेंदी वाला फ्लास्क है, इसे गोल पेंदी का फ्लास्क कहते हैं। में साधारण नमक, इसमें साधारण नमक यानी कि नमक एन ए सी एल के कुछ टुकड़े, उसमें कुछ टुकड़े, उसमें दो छेद वाली एक कार्क लगाई जाती है। यहाँ पर डा, डा, डॉट लगी है, इसे कार्क कहते हैं, जो कि कांच की बनी होती है। फिर कार्क के एक छेद में एक शिथिल कीप, दूसरे छेद में एक निकास नली लगाते हैं। इसे शिथिल कीप कहते हैं, जिसमें H C L H two S O four भरा हुआ है, जो सांद्रित है, और निकास नली इसे कहते हैं निकास नली, जिसका दूसरा सिरा गेर गैस जार से पड़ा होता है। इसका दूसरा सिरा ये वाला गैस जार, इसे गैस जार कहते हैं, इससे पड़ा होता है। शिथिल कीप द्वारा सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल इतनी मात्रा में डाला जाता है कि नमक के टुकड़े पूर्ण रूप से ढक जाएं। यह शिथिल कीप है, इसमें H two S O four यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल सांद्रित भरा हुआ है। कीप का निचला सिरा भी डूब जाता है। फ्लास्क को स्टैंड से कसकर, या फ्लास्क फ्लास्क है, इसे स्टैंड या स्टैंड है, इससे कसकर बर्नर द्वारा इसे बारने वाला, इसे बर्नर कहते हैं। बर्नर द्वारा धीरे धीरे गर्म करते हैं। क्रिया के फलस्वरूप हाइड्रोजन क्लोराइड गैस बनती है। इस क्रिया, इस गैस को वायु के ऊपर से हटाव की रीत द्वारा गैस जार में भर लेते हैं। यह देखने के लिए जार गैस से भर गया अथवा नहीं। अमोनिया विलयन में डूबी एक कांच की नली को गैस जार के मुख पर लाते हैं तो सफेद धुआं दिखाई देता है, पड़ता है। इस प्रकार गैस के कई गैस जार एकत्रित कर लेते हैं। शुद्ध और शुष्क गैस को प्राप्त करने के लिए गैस को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की धावन बोतल में से प्रवाहित करते हैं। इस प्रकार यह सल्फ्यूरिक या एच सी एल बनाने की विधि हो गई। और इसकी रिएक्शन देखते हैं अमोनिया के साथ। H C L hydrogen chloride, H C L की अभिक्रिया एन एच थ्री यानी कि अमोनिया से करने पर यह एच उठाकर इधर लाए, एन एच यहाँ थ्री था, एक बढ़ गया, फोर हो गया, और सी एल सी एल तो N H four C L बन गया। इसका नाम है नौसादर।
जब हाइड्रोजन क्लोराइड की अभिक्रिया अमोनिया से करने पर नौसादर प्राप्त होता है। करेक्ट रिएक्शन। इस प्रकार हमने पंद्रवा प्रश्न हल किया। इसे प्रश्न नंबर सोलह, निम्नलिखित यौगिकों के संरचना सूत्र लिखिए। यह भी बहुत सरल है, संरचना सूत्र केवल लिखना है। इसमें नंबर एक पर डाई एथिल ईथर और नंबर दो पर एस्टामाइड, नंबर तीन पर एसिटिलीन। अथवा में बहुत सरल दिया हुआ है। निम्नलिखित यौगिकों के निर्माण की एक एक विधि का रासायनिक समीकरण लिखिए। इनके निर्माण या एथेन, बेंजीन, फिनॉल सभी के निर्माण की केवल एक एक विधि ही लिखनी है, वो भी केवल रिएक्शन। देखिए, सबसे पहले आपको इन सभी के संरचना सूत्र दिखाते हैं। डाई एथिल ईथर, इसका सामान्य सूत्र यानी कि रासायनिक सूत्र C two H five O C two H five है और इसका संरचना सूत्र ये दिया हुआ है। संरचना सूत्र बनाने वाला वीडियो भी बना देंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो को सूचना आप तक पहुंच सके। नंबर दो पर आता है एस्टामाइड, C H three C O N H two इसका सामान्य सूत्र है और संरचना सूत्र ये है। एसिटिलीन का सामान्य सूत्र सी टू एच टू है और यह इसका संरचना सूत्र इस प्रकार है। इसको दो प्रकार से लिख सकते हैं, इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। अब अथवा वाला बताते हैं, निम्नलिखित यौगिकों के निर्माण की एक एक विधि का रासायनिक समीकरण लिखिए। पहला नंबर एक एथेन, एथेन का रासायनिक समीकरण देते हैं। एथेन बनाने का प्रयोगशाला ही लिख सकते हैं। निर्जल सोडियम प्रोपियोनेट और सोडा लाइम को, या सोडा लाइम का सूत्र है एन ए ओ एच और या सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि चूना के का सूत्र है, के मिश्रण को गर्म करने पर इसको गर्म किया और इस प्रकार एथेन प्राप्त कर ली। यह समीकरण लिखना था केवल। नंबर दो बेंजीन। बेंजीन को प्रयोगशाला में किस प्रकार बनाते हैं? बेंजीन की प्रयोगशाला विधि देख लेते हैं। प्रयोगशाला में बेंजीन बड़ी सुगमता से सोडियम बेंजोएट और सोडा लाइम के मिश्रण को गर्म करके तैयार की जाती है। मिश्रण को लीविंग द्रव्य द्रवित युक्त आसवन फ्लास्क में गर्म किया जाता है। बेंजीन को आसुत से पृथक्करण किया जाता है और कैल्शियम क्लोराइड पर सुखाने के बाद इसका दोबारा आसवन करते हैं। जैसे यह बेंजीन का रिएक्शन है, बन, बेंजीन के तैयार होने का रिएक्शन है, यह रिएक्शन लिख सकते हैं आप, केवल यही लिखना है। प्रश्न नंबर तीसरा, फिनॉल। फिनॉल का भी देख लेते हैं प्रयोगशाला में किस प्रकार तैयार की जाती है। फिनॉल की बनाने की विधि, तांबे के लवणों की उपस्थिति में दाब, उच्च दाब 300 ताप पर क्लोरोबेंजीन को 10% सोडियम कार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म किया जाता है। यह क्लोरोबेंजीन का सूत्र है और यह NaOH यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र है। इसे गर्म करने पर 300 डिग्री सेल्सियस तापमान पर और वायुमंडलीय दाब 200 तब फिनॉल तैयार करते हैं और नमक बाहर निकालते हैं। इस प्रकार यह रिएक्शन आप लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर सत्रह देखते हैं, क्या होता है जबकि केवल रासायनिक समीकरण देना है। इसमें केवल रासायनिक समीकरण देना है, वो भी तीन। प्रथम नंबर पर आता है फॉर्मेल्डिहाइड की अमोनिया से क्रिया कराई जाती है। नंबर दो पर आता है ग्लूकोज को टॉलेन अभिक्रमक के साथ गर्म किया जाता है। नंबर तीन पर आता है एथिल अल्कोहल की क्रिया सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में ग्लेशियर एसिटिक अम्ल से कराई जाती है। यह हम नहीं कराएंगे क्योंकि इसका वीडियो लंबा हो जाएगा, इस प्रकार हमें यह करा देंगे। निम्नलिखित अथवा में निम्नलिखित क्रियात्मक समूह को सूत्र लिखिए। कार्बोक्सिलिक का क्रियात्मक समूह सी, जैसा कि हमें कार्बोक्सिलिक एसिड का क्रियात्मक समूह लिखना है सी, कार्बोक्सिलिक का यह समूह है और इधर कोई भी लिख सकते हैं, कोई भी अक्षर, इसलिए यह छुटा हुआ है। नंबर दो पर आता है एल्डिहाइड समूह, एल्डिहाइड सी O H aldehyde समूह का यह है संरचनात्मक सूत्र या इसे क्रियात्मक सूत्र भी कहते हैं। नंबर तीन पर आता है प्राथमिक amino acid R N H two. हम आर लगा सकते हैं क्योंकि यहाँ आर का मतलब होता है कि यहाँ कोई भी शब्द हो सकता है। जैसे इस पर आर लगा सकते हैं, यहाँ भी आर लगा सकते हैं। नंबर चार पर आता है एमाइड समूह N H C O N H two. इस प्रकार हम क्रियात्मक समूह लिख सकते हैं। यदि आपको इसी प्रकार के सारे हल पेपर चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और Bell icon ko दबाओ ताकि आने वाली वीडियो की notification आप तक पहुंच सके। Thank you.